हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल? उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज अपनी vocabulary यानी वर्ड मीनिंग वाली क्लास। तो भाई आज है हमारा DAY-19, अब तक DAY-18 तक क्लास हो चुकी है। जिन लोगों ने नहीं देखा जाके देख लीजिए। हमारा english speaking course भी चल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन आई बटन में है, और daily use sentences की क्लास भी चल रही है, जाइए जाकर उसे भी एक बार देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में है। pdf के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें और वहां से डाउनलोड करें। चलिए तो बिना देर किए बढ़ते हैं। पहले जो पहला है भाई, पहला वर्ड है डेलिकेसी। क्या है डेलिकेसी? क्या है? नाउन है। बात करें इसकी मीनिंग की तो होता है भाई कोमलता, नाजुकता, सूक्ष्मता, या इसका क्या बोल सकते हैं टेंडरनेस भी बोल सकते हैं या जेंटलनेस बोलते हैं। आइए जरा एग्जाम्पल से समझते हैं इस बात को अच्छे से। कह रहा है जिस तरीके से एक कुम्हार नाजुकता से के साथ अपने हाथ से घड़ों को आकार देता है, उसी प्रकार हमारे दोस्त हमारे जीवन को एक आकार देते हैं। चलिए देखते जरा कैसे बनाएंगे। How a potter give shape to a pot with such delicacy from his hand, in similar way our friend shape our lives. Simple सी बात कह रहा है, how a potter give shape to a pot with such delicacy from his hands, in a similar way our friends shape our lives. ठीक है, अगला एग्जाम्पल देखते हैं। कह रहा है मैं 5 सितारा होटल में जब गया तो मैंने ऐसा लजीज पकवान देखा जो मैंने जीवन में पहले कभी नहीं देखा था। देखते हैं जरा। कह रहा है when I went to a 5 star hotel then I saw a sumptuous delicacies that I had never seen in my entire life. When I went to a 5-star hotel, then I saw such a sumptuous delicacies that I had never seen in my entire life. आगे बढ़ते हैं। अच्छा, डिल्यूजन क्या है भाई? डिल्यूजन मतलब होता है भ्रम, फैलेके या इल्यूजन। फैलेके या इल्यूजन बोलते हैं, मतलब होता है भ्रम इसका। ठीक है, कह रहे हैं वह इस भ्रम में जी रहा है कि वह ऐसा इंसान बन जाएगा जिससे कभी गलती हो ही ना, जबकि यह असंभव है।
कह रहा है he is living in such a delusion that he will go on to become such a human who won't make any mistake but it's impossible. क्या कह रहा है भाई? He is living in such a delusion that he will go on to become such a human who won't make any mistake but it's impossible. चलिए अगला एग्जाम्पल समझते हैं। कह रहा है कई बार ऐसा हमारे साथ होता है कि हमें लगता है जिंदगी में पैसा ही सब कुछ है, लेकिन सच्चाई बाद में समझ आती है कि यह सब तो बस एक भ्रम था, यह सब तो एक भ्रम था। देखते हैं, कह रहा है many times in happens with us that we feel like money is everything in life but the truth is understood later that it was just a delusion. तो क्या बोल रहा है भाई? Many times it happen with us that we feel like money is everything in life but the truth is understand later that is was just a delusion. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अगला जो वर्ड आप देख रहे हैं क्या लिखा है भाई? डिमार्केशन। क्या लिखा हुआ है? डिमार्केशन नाउन है ये। एग्जाम्पल देखते हैं, पार्टीशन बोलते हैं या डेलिमिनेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेलिमिनेशन, हद, मर्यादा या सीमा भी कह सकते हैं इसको। ठीक है, आइए एग्जाम्पल समझते हैं। भारत में किसी भी युवा को वोट देने की सबसे काम नहीं है भाई, कम कम होगा यहाँ पे, कम उम्र या समय सीमा जो है वो 18 साल है, चाहे वो लड़का है या लड़की। ठीक है, चलिए जरा देखते हैं इस बात को। The age to vote in India is demarcated at the age of 18 years whether it is a girl or a boy. The age to vote in India is demarcated at the age of 18 years whether it is a girl or a boy. ठीक है, अगला एग्जांपल देखते हैं। कह रहा है हमें अपनी खर्च करने की सीमा पता होनी चाहिए, नहीं तो इंसान लालच और चीजों के आकर्षण में खुद को खो बैठेगा। चलिए, कह रहा है we should know the demarcation of our expenditure, demarcation of our expenditure or else a person will lose himself in greed and attraction of object. We should know the demarcation of our expenditure or else a person will lose himself in a greed and attraction of object. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा है भाई? डिमीन। क्या लिखा है? डिमीन लिखा हुआ है। एग्जाम्पल देखते हैं और इससे पहले इसका मीनिंग देख लेते हैं भाई। डिफेम या क्या बोलते हैं? डिसरिस्पेक्ट, नीचा दिखाना या बेइज्जत करना। एग्जाम्पल देखते हैं इसके बाद। कह रहा है जब संतोष की उसके सामने वाले व्यापारी से झड़प हुई तो उसने झूठा आरोप लगा के उसे नीचा दिखाने की कोशिश की।
When Santosh had an argument with the vendor who has his shop in front of him, Santosh made false allegations to demean him. When Santosh had an argument with the vendor who has his shop in front of him, Santosh made false allegation to demean him. आगे बढ़ते हैं, अगले एग्जाम्पल पे कह रहा है हमें कभी किसी व्यक्ति को उसका अपमान करने के लिए भला बुरा कहकर उसे कभी नीचा नहीं दिखाना चाहिए, नहीं दिखाना चाहिए। तो क्या बोलेंगे? We should never speak ill to someone and demean him. We should never speak ill to someone and demean him. आगे बढ़ते हैं। अच्छा भाई, क्या लिखा हुआ है? डेमोक्रेसी मतलब क्या होता है भाई? लोकतंत्र। लोकतंत्र या जनता या लोगों के द्वारा चुनी गई सत्ता या सरकार। आइए जरा देखें। कह रहा है भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है जिसके प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी हैं। India is the largest democratic country whose prime minister is mister Narendra Narendra Damodar Das Modi. India is the largest democratic country whose prime minister is mister Narendra Damodar Das Modi. ठीक है, चलिए कह रहा है एक लोकतांत्रिक देश की सबसे बड़ी ताकत उस देश की जनता होती है क्योंकि सारी शक्तियां लोगों के पास ही रहती है। तो क्या बोलेंगे? The biggest strength of a democratic country is its population because all the power rest with the people. The biggest strength of a democratic country is its population because all the power rest with the people. आगे बढ़ते हैं। अगला है डेमोन्स्ट्रेशन, मतलब था करके दिखाना, ठीक है, इसको स्पष्टीकरण भी बोलते हैं या प्रमाण देना, प्रेजेंटेशन या टू टेस्टिफाई। एग्जाम्पल देखते हैं। कह रहा है जब मेरी नई वॉशिंग मशीन आई तो उसे चलाना कैसे है ये बताने के लिए कंपनी ने एक आदमी भेजा जो उसे चला के दिखाएगा। क्या बोलेंगे इसको? When my new washing machine came then how it was to be operated, for that the company sent a person to show me the demonstration on how to operate it. When my new washing machine came then how it was to be operated, for that the company sent a person to show me the demonstration on how to operate it. ठीक है, अगला बढ़ते हैं।
कह रहा जब रंजीत के ऊपर मारपीट का आरोप लगा तो उसे अपनी बेकसूरी दिखाने के लिए कोर्ट में खुद को बेगुनाह साबित करना पड़ा। कह रहा when Ranjit faced an allegation of barole on him, he had to demonstrate, demonstrate his innocence in the court. When Ranjit faced an allegation of a barole on him, he had to demonstrate his innocence in the court. आगे बढ़ते हैं। अगला है डिनायल। क्या है भाई डिनायल? मतलब होता है मना करना, अस्वीकृत करना, स्वीकार ना होना या मना करना, जिसे रिफ्यूजल या रिजेक्शन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिजेक्शन। ठीक है। कह रहा है कोरोना वायरस के समय घर से बिना मास्क और ग्लव्स पहने निकलना गलत है और किसी को भी स्वीकार या स्वीकृत नहीं है। कह रहा है going out without wearing mask and gloves during the time of corona is a strict denial by all. Going out without wearing mask and gloves during the time of corona is a strict denial by all. आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं प्रज्ञा को भूखे मरना स्वीकार है, लेकिन किसी से मदद मांगकर उस पर निर्भर रहने से उसका साफ इनकार, उसको साफ इनकार है। ठीक है। कह रहा है dying by hunger is acceptable to Pragya but depending on someone by asking them for help is denial by her. कह रहा है dying by hunger is acceptable to Pragya but depending on someone by asking them for help is a denial by her. Okay, आगे बढ़ते हैं। अगला है डिनाई। चलिए, म-, क्या होता है मतलब मना करना या इनकार करना, रिफ्यूज या रिफ्यूट बोलते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं। कह रहा है जब मोहिनी ने अपने पिताजी से स्कूल के बाद बाहर घूमने के लिए पूछा तो उन्होंने साफ मना कर दिया क्योंकि बाहर बहुत गर्मी थी। कह रहा है when Mohini asked his father about his going out to have fun after the school, she was denied by her father as it was scorching outside. When Mohini asked his father about going out to have fun after the school, she was denied by her father as it was scorching outside. अगला एग्जाम्पल देखते हैं। कह रहा है हमारे माता-पिता हमें हर गलत चीज को करने, सुनने या देखने से साफ मना करते हैं जिससे हम गलत संगति में ना पड़ें। Our parents deny us to do, listen और see anything wrong very strictly as it might lead us to a lousy company. ठीक है, our parent deny to do, listen और see anything wrong very strictly as it might lead us to a lousy company. आगे बात करते हैं, अगला है डिपेंडेंट। क्या है डिपेंडेंट? मतलब क्या होता है? निर्भर होना, निर्भर होना, इसे प्रीकैरियस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रीकैरियस। एग्जाम्पल देखते हैं। कह रहा है आरव घर का अकेला सदस्य है जो कमाता है और उसके भाई बहन, उसके माता पिता उसके ऊपर पूरी तरह से निर्भर हैं। कह रहा है Aarav is the only person in the house who earns and his siblings and parents are dependent. कह रहा है Aarav is the only person in the house who earns and his siblings and parents are, are dependent. आगे बढ़ते हैं। कह रहा है सऊदी अरेबिया और कई अरब देशों ने अपनी पूरी कमाई और अर्थव्यवस्था के लिए हर तरीके से तेल और उससे जुड़े उत्पादों के ऊपर निर्भर है। कह रहा है Saudi Arabia and many other Arabic countries are dependents on their oil production and related products in the term of capital and economy. कह रहा है Saudi Arabia and many other Arabic countries are dependent on their oil production and related products in terms of capital and economy. आगे बढ़ते हैं। अगला है डिपिक्ट। क्या है भाई डिपिक्ट? अच्छा, मतलब क्या होता है इसका? वर्णन करना या रिप्रेजेंट या डिस्क्राइब बोलते हैं। एग्जाम्पल समझते हैं। कह रहा है प्रेमचंद्र ने अपनी किताब में आम लोगों की जिंदगी और उनकी परेशानियों का बड़े ही खूबसूरत, खूबसूरती से वर्णन किया। तो क्या बोलेंगे? Premchand has depicted the ordinary people's lives and their problems very beautifully in his novel. Premchand has depicted the ordinary people's lives and their problems very beautifully in his novels. ठीक है, अगला एग्जाम्पल देखते हैं। कह रहा इस किताब में विज्ञान के एक विषय का इतने अच्छे से वर्णन किया गया है कि अनपढ़ आदमी भी देख के कुछ ना कुछ तो जरूर सीख ही लेगा। कह रहा है some of, some of the topics of science has been depicted in this book so well that even a illiterate person will gain some knowledge after reading it. कह रहा है some of the topics of science have been depicted in this book so well that even a illiterate person will gain some knowledge after reading it. तो भाई ये थे आपके 10 इंपॉर्टेंट vocabulary यानी वर्ड मीनिंग। उम्मीद करता हूं आपने आज कुछ नया सीखा होगा। तो जाते थे इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं कल, till then bye bye and take care.